दोस्तो दिवाली का समय आ चुका है और कई सारे लोग यूटूब पर इतने सारे दिवाली के धमाकेदार एक्सपरिमेंट कर रहे हैं जो की बिल्कुल हटके हैं तो आज की इस वीडियो में आप लोग देखेंगे दिवाली के ऐसे एक्सपरिमेंट जिसने सबको हैरान करके रख दिया तो दोस्तो इस वीडियो की शुरुवात करते हैं सबसे पहले एक धमाकेदार वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ में आपको बता दे दुनिया के सबसे लार्जेस्ट फायर वर्क्स यानि की सबसे विशाल रॉकेट के धमाके का वर्ल्ड रिकॉर्ड युनाइटेड अरब एमिरेट्स और युएसे के नाम है इन्होंने एक रिकॉर्ड को बनाने के लिए करीब 1087 किलो के रॉकेट बॉम को बना कर चलाया था और इतने बड़े रॉकेट बॉम से हमें अलग-अलग तरीके के फ्लावर इफेक्ट्स रॉकेट में देखने को मिले थे दोस्तो ये अगला एक्सपरिमेंट है 30,000 रॉकेट्स का और इस एक्सपरिमेंट में इन लोगों ने 10 या 100 नहीं बलकि सच में 30,000 रॉकेट को एक साथ में जोड़कर उन्हें जला दिया सबसे पहले इनों ने इन सभी रॉकेट को एक ही रसी के साथ में जोड़ दिया ताकि सभी रॉकेट एक ही बार में जल सके और फिर देखिए जैसे ही इन लोगों ने 30,000 रॉकेट को एक बार में जलाया उसके बाद क्या हुआ दोस्तो ये अगला वाला एक्सपरिमेंट तो और भी ज़्यादा धमाकेदार है इस दिवाली एक्सपरिमेंट के लिए मिस्टर गेर नाम के यूट्यूबर ने 10,000 पटाकों को एक साथ में रखकर जलाया है इस एक्सपरिमेंट को करने के लिए उन्होंने सबसे पहले एक लकड़ी के बोड़ पर सभी पटाकों को एक साथ में रखकर उन्हें टेप से चिपका दिया ताकि वो सारे पटाके एक बार में ही जल सके अब आप देखिए इस लकड़ी के बोड़ पर इन्होंने 10,000 पटाकों को एक साथ में रखकर एक ही रस्ती से जोड़ दिया और इसके बाद में इन्होंने दोनों तरफ से जब इन पटाकों को जलाया तो उसके बाद का नजारा आप खुदी देख लीजिए अब आपको दिखाते हैं दिवाली का एक ऐसा एक्सपरिमेंट जिस वीडियो पर करीब 80,000,000 से भी ज़्यदा व्यूज आच चुके हैं एक्सपरिमेंट यश नाम के फेमस यूट्यूबर ने इस वीडियो को करीब 2 साल पहले बनाया था जिसमें इन्हों ने बुलेट बॉम से एक सरकल तयार किया और फिर उसके बीच में एक चक्री को रखकर जला दिया था यह एक्सपरिमेंट दिखने में काफी सिंपल है लेकिन लोगों ने इस वीडियो को काफी ज़दा पसंद किया अब जैसे ही इसके बीच में चक्री को रखकर जलाते हैं तो चक्री से निकलने वाली चिंगारियां सारे बुलेट बॉम को एक एक करके जला देती है दोस्तो हमारा अगला एक्सपरिमेंट है दिवाली स्टैशिन कार इस गजब के वीडियो को Crazy XYZ नाम के यूट्यूबर ने बनाया है जहांपर इन्होंने करीब 22,000 के दिवाली के पटाके अपनी गाड़ी में डाल कर जला दिये इस एक्सपरिमेंट को करने के लिए इन्होंने सबसे पहले सभी पटाकों को खोल कर पूरी गाड़ी में फैला दिया कार की हर सीट और हर जगे पर इन्होंने पटाकों को पूरी तरीके से भर दिया और फिर जैसे ही इन्होंने इसमें आग लगाई तब देखिये उसके बाद क्या हुआ यह एक्सपरिमेंट है 5000 पॉप पॉप फायर क्रैकर्स का पॉप पॉप नाम के पटाके काफी छोटे होते हैं जिने की जमीन पर फेकते ही वो फट जाते हैं इस एक्सपरिमेंट में मिस्टर इंडियन हैकर नाम के यूट्यूबर ने करीब 5000 पॉप पॉप पटाकों को दब्बे से बाहर निकाल लिया और इसके बाद में इन्होंने इन पटाकों को काफी उचाई से जमीन पर फेक दिया 5000 पॉप पॉप पटाके जब एक साथ नीचे गिरे तब देखिये ये कैसे फटे और दोस्तों इनके इस दिवाली एक्सपरिमेंट पर करीब 20 मिलियन से भी ज़दा व्यूज आच चुके हैं सो दिवाली के एक्सपरिमेंट के नाम पर कहीं सारे लोग अजीबो गरीब एक्सपरिमेंट करते रहते हैं यहाँ पर एक यूट्यूबर ने 1000 स्पार्कल वर्सेज टॉयलेट वाला एक्सपरिमेंट किया जहाँ पर इस एक्सपरिमेंट को करने के लिए इन्होंने सबसे पहले एक खाली पड़े टॉयलेट सीट के अंदर करीब 1000 फूल जड़ियों को भर कर रख दिया करीब 1000 फूल जड़ियां इस टॉयलेट सीट के अंदर भर दी और फिर जैसे ही इन फुल जड़ियों को जलाया गया तब आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आग की लपटे इस टॉलेट सीट से बहार निकल रही थी और फुल जड़ियों की तेज गर्मी के कारण टॉलेट सीट भी तूट जाता है आप देख सकते हैं कि आनार जलने के बाद में इस लोटे का क्या हाल हुआ है दोस्तो ये अगला धमाकेदार दिवाली का एक्सपरिमेंट है बिगेश सूतली बॉम अंडर वाटर इस वीडियो को बनाया है मिर्शर इंडियन हैकर ने जहांपर इन्हों ने दिवाली के सबसे बड़े सूतली बॉम को बना कर पानी के अंदर डाल कर उसे फोड़ कर देखा सबसे पहले इनों ने सूतली बम को पथरों से बांध कर सुमिंग पूल के अंदर फेक दिया और फिर जैसे ही उसके अंदर आग लगाई गई उसके बात का धमाका आपके होश उड़ा देगा पानी के अंदर इस बम का धमा का किसी बड़ी सी मिसाईल के धमा के जैसा होता है यह धमा का इतना ताकतवर होता है कि पास में रखा कैमरा भी पानी के अंदर गिर जाता है दोस्तो इस वीडियो का आखरी एक्सपरिमेंट है 30,000 रोकेट्स गन का इस एक्सपरिमेंट को करने के लिए सबसे पहले 30,000 रोकेट्स को एक एक करके टेप की मदद से चिपकाया जाता है अब इसे एक गन का आकार देने के लिए इन रोकेट्स के बीच में एक पाइप को भी लगाया जाता है ताकि रॉकेट्स को जलाने पर उन्हें अच्छी तरीके से पकड़ा जा सके अब देखिए दोस्तो जैसे ही बाकी बचे सभी रॉकेट्स को एक साथ में रख कर चिपका देते हैं तो यह रॉकेट गन कितनी बड़ी और खतनाक लग रही है अब देखिए इन 30,000 रॉकेट्स को एक साथ में जलाने पर इसकी आतिजवाजी कैसी होती है दोस्तो हमने दिवाली के एक्सपरिमेंट पर और भी कहीं सारी वीडियोज बनाई है जिने के आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाकर देख सकते हो और ऐसी ही वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल रैपिट इन्फो को सब्सक्राइब कर लीजिए